अभी मैं बना रहा हूँ चकुंदर केचु पत्ते हैं और उसके टेंटल उसके सबजिया और रोटी है दो तीन रोटी वो मैं खाऊंगा और अंडा थोड़ा में ले लूँगा ये भी और सेलेड में चकुंदर खा दूँगा आज की वीडियो में मैं आप लोग को भाई जो ब्लॉग है आज का वो ये की मैं अपना वजन घटा रहा हूँ तो आज पहला तारीक है 1st March 2024 और इस समय मैं बनमसा में हूँ तो भाई बात करूंगा की मैं अपने वजन को लेकर क्योंकि वजन बहुत ज़ादा बढ़ गया 90 kg हो गया और जहां मेरा हाइट के इसाब से 63-64 होना चीए तो भाई खाने पीने में क्या है अभी जो मैं रात को भी जो मरजी है वो खा देता था हाला कि दो साल पहले फिर गिरा था मैंने 90 से 67 अब आज से फिर से मैं वही तरीका अपनारण जैसा मैं रूटीन मिलाता था अच्छा खाना थोड़ा बढ़िया लाइफ फूड और कुछ शेयर करता हूं राइट अच्छी बता दू मैं मोटा पा हर किसी को नहीं होना चीए चाहे औरत हो या आदमी हो क्योंकि मोटा पाना शरीर को एक तो बद्दा दिखता है बहुत गंदा दिखता है कपड़े फिटनी आते हैं दुनिया भर के कपड़े बदलने पड़ते हैं हर महने हर साल कभी कम कभी जादा तो खाने पीने में ध्यान दे और हर किसी को कहना चाहता हूं और इवन मैं आज से एक मार्च है मैं लगभख पंदर दिन में एक बार वीडियो अपलोड करूंगा अपने फिटनेस को लेकर भी कि कितना मोट आप मेरा कम हुआ या नहीं और अच्छा खाई अच्छा खाने का मतलब यह निकी भई खूब चिकन मुरुग अंडा मीट मचली नहीं और ना ऐसा खाना की जिसे फैट खूब बड़े फैट यानि की जैसे की आपका बटर जंग फूड बटर कभी खबार समटाब बहुत ल यह बिल्कुल ना खाएं अच्छा खाने का मतलब है हरापुडा रोटी एंड सालेड इस पर ध्यान दे अच्छा कई लोग आजकल जमाने क्या होगा अच्छा खाने का मतलब लोगों का यह मतलब होता है एक खुब चिकन उकन मुरुगा भार का खाना जंगपूड खाओ य ऐसा ना करें मोटा पा ना होने दे शरीर में बिमारियां दुनिया भर की आएंगी तो आज मैं यही शेर करना चाहता आप लोग के साथ क्योंकि मेरा भी खुद बढ़ चुक है तो मैं आज एक तारिक से सौ प्रतीशत अपना वजन कटाऊंगा जितना मेरे को लाना है उतना कम करूंगा और मेरे विवास को भी सभी लोगों को मैं यह बात बताना चाहता हूँ अभी फिलाल तो मैं थोड़ा सा अंडा बना है वो खाऊंगा रोटी के साथ और जो यह चकुंदर के अभी पत्ते लाएं हमें और चकुंदर भी है उसकी चकुंदर के पत्तो की सबजी थोड़ा भून के खाऊंगा एंड साथ में चकुंदर सालेड है रोटी है और अंडा फुचिया बना रखा तो मैं नास्ते में खाऊंगा नहीं तो मैं भात सोबर शाम जंक फूड मीट अंडा भाई इस तरह का और ओईली चीज जंक फूड एंड आपका हो गया बटर ऐसी चीज खा ले करता था मैं क्रीम और यह भार की चीज होते हैं इज्जा पिज्जा यह सभी चीज अरगर बरगर तो भाई और हाँ एक चीज में बताना चाहूंगा जैसे कि मैं हॉस्पिटल लाइन से हूँ तो छे महने में अपने शरीर को जाच जरूर करवाएं डिटॉक्सिफाई करवाएं उससे पता च शरीर में क्या रोकउत्पन होरा है या नहीं ॥ अब कहीं लोग कहते हैं घुच्छे नहीं होता जार बट ऐसा नहीं है अब अपने बाएक गाड़ी को लगबख मेहने 2 मेहने तीन मेहने पर सर्विस कर देते हैं लेकिन अपने शरीर को क्यों नहीं क्योंकि शरीर जरूरे गाड़ी जरूरी है शरीर रहेगा तबी तो गाड़ी चला पाएंगे तो यह चीजों का ध्यान दे आज के वीडियो में यही मैं आपको शेर करना चाहा रहा हूं और मोटाबा से लेकर स्पेशली क्योंकि मेरा अपना खुद का मोटाबा शरीर का बढ़ चुका है इसलिए जानम देख लो मिठ गई दूरियां मैं यहां तुम यहां तुम यहां तुम यहां और मैं हाँ चैनल को सब्सक्राइब जरू कीजिए और जो नए वीवर्स मेरे नए वीवर्स हैं मेरे चैनल का नाम है DW वाल भारत विलोग के नाम से यह वाला चैनल और जिसमें मैं ट्यूटरल देता हूं इनफोर्मेशन याने कि वो है चैनल के नाम DW भारत यूट्यूब के नाम से दो चैनल है और दोनों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए देखिए वीडियो और तरह तरह के जगों मैं जाता हूं मैं क्योंकि मैं मार्केटिंग वाला हूं तो भिन्न भिन्न प्रकार के चीजें लोग को सीखने वाली चीजे भी बिल जाती मेरे चैनल में बार बार देखो हजार बार देखो देखने की चीज है हमारा दिलवा काली हो काली हो अ यह वाड़ गुलाबी आँखी जो तेरी देखी शराबी ये दू हो गया संभालो मुझे को उ मेरे यारो संभालना मुश्किल हो गया ये पत्ता काट हूँ या नहीं है तो फ्रेश आमिन फ्रेश तो क्या साफ है तो इस पत्ते को भी काट लेता हूँ स्वस्त रहेंगे तो लंबे समय तक जीएंगे काम कर पाएंगे पैसा कमाएंगे अगर अस्वस्त रहें यानि की मोटापा बड़ा तो दुनिया भर की बिमारी आएगी काम नहीं उपाएगा पहुत सारी चीजें उत्पन होना शुरू हो जाता है इसी लिए मोटापा घटाएं अपने दंचरिया के हिसाब से अपने काम के साथ उसारिया बहुत है काटने भी तो अभी तो बाबु को भी छोड़ने जाने स्कूल अनाया को तो भी अपने स्वास्त का ध्यान रखे और मोटापा होने ना दे चाहें वो कहीं कावे रहने वाला हो वो गाओं के हूँ या शहर के हूँ मैटर नहीं करता कई लोग कहते कि अप लेडिज ये इस्पेशन लेडिज कहते है घर को घर पर कहो ना कि थोड़ा एक्साइस किया किजिए दोड़ा भागा कीजिए और पसी ना वहेगा तो मोटा अपा गिरेगा तो उनका क्या कहना अतर तुरंत एकदम से लेडिज होगा चाहा हमावरे गीड लेडिज हो या बहार की लेडिज हो ये कहना होता कि काम तो करते हैं दिन बार बरतन माला आज ज confrontation करते हैं और कपड़े तो होते हैं बच्चे को तैयार किरें खाना पिनाते हैं ये वो दिन बार गान भीजी रहे तो उससे फिट रहेत थैं नैकि क्यों अच्छा लगा रहे तो भी कलाय घुमेगा, तो कर क्या रहे हैं, भई लेडीज है बुरा ना वाने, इसलिए खहरा हूं, कोई भी लेडीज हो, बट लेडीज हो या जेन्स हो, एक साइस कर ये, अपने शरीर को चलाईए, दोडाईए, पसीना बहनाची और स्लिम डरिम रहा हूं, 7827503725, जैसे कि मैं हमीशा कहता हूं, मेरा काम हॉस्पिटल वाला है, और भगवान ना करे कोई बिमार हो, कभी ज़रुत पड़े, लेडीज हो, बताईए मेरे को, तो वही आज के लिए इतना ही, especially आज के वीडियो में मैं आपको यही बताना चाहर था, कि मोटा आपा ना बढ़ने दे, क्योंकि मेरा अल्ड़ी बढ़ चुका है, हाइट के इसाप से 63 या 4 होना चीए, अभी है exact 90, आज है 1st March 2024, बनबसा मैं हूं, उत्राखंड कुमाओं, इंडिया, तो आज से 5 मेने का टाइम है गर्मी का मौसम, मुझे पूरा Slim Dream होना है, तो मैं आप लोगों पंदर दिन में, एवरी पंदर दिन में अपडेट करूँगा, आज के लिए इतना ही, बाकी मिलते हैं, नेक्स वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई, और थैंक यू सो मच,